Radhe radhe मित्रों, मैं ज्योति सिंह आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Kanha ladies care में। मित्रों, अपने इस video में मैं आपको lotus birth के बारे में बताने वाली हूँ। lotus birth bAby birth का एक अलग ही ट्रेंड है, जिसे कुछ लोग प्राचीन काल का तो कुछ लोग मॉडर्न ट्रेंड कहते हैं। अफ्रीका के लमसम बावन देशों में lotus birth का ट्रेंड है। lotus birth आम bAby birth से अलग तरह का होता है। नॉर्मली किसी भी बच्चे के गर्भनाल को birth के 30 सेकेंड से 3 मिनट के भीतर काट दिया जाता है, पर lotus birth में बच्चे को उसके गर्भनाल और placenta से तब तक जुड़ा हुआ रखा जाता है जब तक वह खुद सूख कर बच्चे की नाभि से अलग न हो जाए। इसमें तीन से दस दिन का टाइम लग सकता है। placenta माँ के गर्भ में बच्चे की लाइफ के लिए जो बेसिक नीड्स होती हैं उन्हें पूरा करता है। माँ से ब्लड, ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट्स और बाकी सारी चीज़ें placenta और गर्भनाल यानी कि ओम्बिलिकल कार्ड के ज़रिए ही बच्चे तक पहुँच पाती है। इसलिए lotus birth के पीछे एक आध्यात्मिक कारण होता है placenta और बच्चे के रिश्ते को सम्मान देना। lotus birth के समर्थक इसके कई फ़ायदों के बारे में बताते हैं, पर lotus birth के मामले बहुत कम हैं, इसलिए इसके बेनिफिट्स, हार्म और इस दौरान रखे जाने वाले केयर पर बहुत कम information मिलती है। lotus birth पर किसी तरह की स्टडी भी नहीं हुई है, बस कुछ खास लोगों से इसके बारे में information मिल पाई है। lotus birth को मानने वालों का दावा है कि placenta को बच्चे के साथ अटैच्ड रखने से उसे कई तरह की इन्फेक्शन से बचाया जा सकता है, साथ ही बच्चे का इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग होता है। lotus birth को मान्यता देने वाले लोग इसके बहुत बेनिफिट्स बताते हैं, पर चूंकि इसके बारे में information बहुत कम है इसलिए श्योरली इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। पर lotus birth को नकारने के लिए कई तरह की स्टडी मौजूद हैं जो कि जल्दी गर्भनाल को काटने से रिलेटेड हैं, जिनमें ये बातें सामने आई हैं कि bAby birth के बाद कम से कम तीन मिनट तक गर्भनाल बच्चे से जुड़ी रहे तो इसका बेनिफिट बेबी को मिलता है। इसके आगे placenta या गर्भनाल माँ की बॉडी से अलग होने के बाद डेड हो जाती हैं, उनमें बहने वाला ब्लड जम जाता है और आगे वो बच्चे का पोषण नहीं करती। गर्भ से निकलने के बाद placenta का बच्चे से अटैच रहना न रहना कोई मैटर नहीं करता, बच्चे को मिल्क की ज़रूरत पड़ती ही है। placenta को अटैच रखने पर उसमें सड़न और बच्चे को इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। साथ ही साथ placenta के साथ बच्चे की केयर रखना भी डिफ़िकल्ट हो सकता है। ऐसी तमाम तरह की बातें lotus birth के अपोजिट देखने को मिल सकती हैं। ये informative video आपको कैसा लगा कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।